एक छोटा सा बिजनस आप बड़ा दमाकर कर सकते हो मैं ऐसा बिजनस आइडिया लेकर आऊँ जिसमें कम लागत में बड़ा बिजनस कैसे बना सकते हो आप चाहो काओं हो या सिटी हो कोई भी प्लेस हो कहीं भी हो आप कोई भी जगह रहते हो किसी भी लोकेशन में रहते हो आप ये बिजनिस कहीं से भी कर सकते है इसकी जरूरत 365 दिन ही रहती है आप चाहो तो हर गर में यूज होता है ये सुबा से लिगे साम तक यूज होता है सुबा और जब लोक जागेंगे जब आपका ही प्रोड़क्ट यूज करेंगे ऐसा प्रोड़क्ट है हमारे पास आपको इस तरीके से मैं पूरा इस वीडियो में बताऊंगा क्या है बिजनिस है इस वीडियो में पूरी इंफॉर्मेशन और डेटेल्स में बताएंगे कि ये बिजनिस है सिटी और मार्केट में कहीं भी ये बिजनिस करेंगे और इसकी जरूरत रोड डेली परचेस करते हैं इस प्रोड़क्ट को मैं चाहता हूं उसी प्रोड़क्ट पर काम करना चाहिए तो वो बिजनिस आइडिया क्या रहेगा आपको मसाला पैकिंग अलग हौल सेलर अपने सिटी बिक सिटी में साहिए और उसको वहां से हौल सेलर से बात करके आप कम प्राइस पर आप जाता उनको करने के बाद फिर आपको क्या करना है उसको अच्छी तरीके से पैकिंग सीलिंग करके इस तरीके से मार्केट में बेचना है तो ये वीडियो खालती इंडिया मार्ट से ही गरण पर थू कर सकते ही आप किसी भी लॉकिसिन में आप रहते हैं कहीत से भी और इधर भी आप श्युब्लिपया कर सकते हुए कंशियर चाहिए कि आप सिदू के सब्सक्राइब कर सकते हैं, और यह साधा सीट बनवा सकते हो पर सीट जो आपको मार्केट में आप अल्लेड़ी अपलेबल है आप कहीं से भी इसको परचेस कर जखते हो तो क्या करना है सबसे पहले मैं यह और बता देता हूँ इस प्रेट बाइट वेपर पर आपको इसे अच्छी तरही के से इसको कम से कम आपको 6 तरफ 6 तरफ लगाना है दोनों तरफ से अच्छी तरीके से पैकिंग कर लेना है फिर इसकी सैलिंग की बात आती तो सैलिंग कैसे करना है कहा करना है भीड़ बाल मार्केट इलाका में यह आपका सैल होगा Sell होने से पहले बहुत सारी जो Sobs जो होती हैं बहुत सारे बड़े बड़े Wholeseller होते हैं Already वो इतना माल पर्चेस नहीं करते हैं Normally जो होते हैं कि कुछ जरूरत की चीज होती बस तरब उतना ही पर्चेस करना चाहते हैं उनको एक दो किलो नहीं लेते हैं उन्हें सोचते हैं कि 5-10 रुपे की चीज मिले चलो इतना इसे काम चला लेते हैं बागी फिर बात में देखेंगे तो लोग जो बड़ा सामान परचेस करते हैं जादा कॉन्टेटीम परचेस करते हैं वो इचलीम होते हैं या दुकान बाले होते हैं या किसी की साधी बया होता है तभी वो इतना माल परचेस करते हैं ऑलसेल से पर मैं रिटेल की बात कर रहा हूँ रिटेल में आप अच्छा गाजा ही कमाओगे आप सबसे पहले जो बिजनेस है गाओं और सिटी में जितने क्रान हैं कि सबसे पहले उदर जाएए अपनी बात करिए और उनको बताना है कि मैं ये सरी के लिए बिजनेस करता हूँ बनवा लेना है व्रिस्टिंग कार्ड आपका रहेगा और उसमें नंबर रहेगा आप उनको बताना है कि ये सारे चीज्व हम परोडेक्ट पेकिंग करते हैं और ये सब्सारा चीज्य रहेगा इस तरहीं कि आगा उन्हें कुछ सैंपल में डेमो लेकर जाना है फिर उनसे चाली मिर्चि होती है और्था दर्डब्स इसमें कम से कम सो से प्लस आइटम पैक कर सकते हूं जैसे राइव बगेरा विए मोवि आपकर कर सकते हो और क्राणी की शॉप जो आपको ऐसा तो है नहीं कि सिटी में अंदर होते हैं गाउं सिटी हर जगा अब क्राणा वाला सौप वाला यह काम करता नहीं यह सब अपको अपनी सौप चलाएगा यह आपका पैकिंग करेगा तो ध्यान रखते हुए मैं आपको यह बताना चाहतो पैकिंग अच्छे से करना है और आपको सीलिंग मसीन से आपको अच्छी तरह के स्पैसिक पैकेज करना है और आपका यह बिजनिस देखा जाए तो नॉर्मल यह आपके पास अगर सिर्फ only पंदरा सरु रुपए हैं अब आराम से बड़ा बिजनिस बना सकते हो बहुत इजी बिजनिस है यह और यह कोई इसमें डिग्री और कोई सी भी चीज़ की कोई भी एज्यूकिशन की जरूत नहीं होती है कम बज़ट में ही स्टार्ट होता है लिख नौरमली आप इसमें लाइसनस भी अगर आप जब आपका बिजनिस बड़ा लगे कि आपका हम ठीक है अपना बनाना चाहते तो ब्रांड के साथ नाम भी आपका हो जाएगा और और लाइसनस ले सकते हुआ food license भी मिल आएगा food license स्रिफ एक 1000 रुपय के मनता है profit की बात करूं अगर आप डेली के गर 10 रुपय में बेचो के आप 10 10 रुपय में बेचो के आप मान चलिए 5000 रुपय का आप डेली का profit करेंगे उसमें से समझे आप ज्यादा नहीं करके चोटा है और बड़ा हो पर business अपना होता है वह अपने यह वीडियो देखा हुआ है तो बहुत अच्छा लगा है तो मैं चाहता हूं कि इस वीडियो को लाइक और subscribe दोनों करें ताकि next वीडियो आपको बहुत जल्द आपके पास पहुचे साहिद आपको ये वीडियो आपके काम का ना हो पर लेकिन जो next वीडियो मैं आपके लिए डालूंगा साहिद वो आपके लिए बहुत काम का बहुत important हो सकता है मैं request रहेगा कि आम आपके hope के लिए मैं आपके business recording वीडियो डालूंग जिससे आपका बहुत काम आए thank you